दो दिन पहले एक समाचार पत्र के आमने सामने कारिक्रम में शेत्र प्रमांक एक के भाजपा प्रत्याशी सुदर्शन गुपता ने भाजपा के वरिष्ट नेता और शेत्र रमांक एक के कॉंग्रिस प्रत्याशी संजय शुकला के पिता विश्नु प्रसाज शुकला के बारे में कुछ ऐसा कहा था जिसे निश्चेत ही अर्शोभनी ये कहा जा सकता है सुदर्शन गुपता के उस बयान पर कॉंग्रेस ने तो निंदा की ही थी अब भाजपा के ही दूसरे वरिष्ट नेता सत्यनारायंट सत्तन ने भी कड़ी प्रतिक्रिया वरक्त की है सतनारायन सतन का कहना है कि भाजपा प्रत्याशी के पास अगर अपने विरोधी उम्मीदवार के खिलाफ कहने के लिए कुछ नहीं है तो उन्हें ऐसे में वरिष्ट लोगों और भाजपा के महापुरुशों के बारे में ऐसा कीचर नहीं उचालना चाहिए ना ही इस तरह के आरोप प्रत्यारोप लगाने चाहिए निश्रीथी भाजपा की राजनीती में इसे सतन गुरु का सिक्सर कहा जा सकता है दोशी ठेहराता हूं कि ऐसे आदमी की सिफारिश करके मैंने क्या लिया इस पार्टी को जो लांचित कर रहा है विश्णू प्रसाद शुकला के केरियर को जानता नहीं है यह उस आदमी ने जेल भोगी है प्युणाय सेहन करी है भारती जिनता पार्टी को आगे ले जाने क के लिए अपने आपको तो जोका है और यह उसे गुंडाब अदमास और यह निरूपित करता है इसके पास प्रत्याशी के खिलाब बोलने की कोई बात नहीं है लेकिन यह इस तरीके की भाशा बोल करके पार्टी को ही लांचित कर रहा है आज प्यारे लाल जी खंडेल वाल और आधारकर जी और धरम साहब की आत्माएं ठाकरे जी की आत्माएं जहां भी होगी इस बयान से सुधित होगी जो अपनी ही पार्टी को लांचित करने वाले उम्मीदवार मेदान में खड़े होकर के कमल भज को कलंकित कर रहा है